जंगल में शिकारी अक्सर शिकार करते समय जो खिम उठाते हैं कभी-कभी बड़े शिकार को निशाना बनाते हैं कभी-कभी ये प्रयास सफल शिकार बन जाते हैं जबकि कई बार वे असफल हो जाते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि क्या कोई शेर के दर्याई घोडे पर छपटा मार सकता है या क्या जगवार का एक समुहे कूरी तरह से विक्सिति नाकोंडा को मार गिरा सकता है देखते रहिए क्योंकि हम शिकारियों के क्षेत्र में अपने आकार से दोगुने आकार के शिकार का पता लगाते हैं नमबर पांच शेर इस क्लिप में माला माला गेम रिजर्व में शेरों द्वारा शिकार करना कोई असामानी बात नहीं है यहां शेफ शिकार की विभिन तक्नीकों का प्रदर्शन करते हैं खास तौर पर केप भिस को निशाना बनाते समय हमारे फुटेज में एक अकेला शेफ शिकार पर निकलता है और एक छोटे भ्लैंसे को सफलता पूर्वत पकर लेता है बाद में उसके साथ ही शेरों के जुण के साथ मिलकर उसी मार जालता है बीस शेरों के जुण के साथ उनकी सन्युक ताकत उन्हें सबसे बड़े भ्लैंसे पर भी हावी होन में सक्षम बनाती है ब्लांसे के आकार और ताकत के बावजूद शेरों के जहुंड के समन्विध हमले के सामने उसके पास बहुत कम संभावना है ब्लांसे की दर्दनाफ चीठों को देखते हुए शेर तब तक डटे रहते हैं जब तक उनका अंतिन लख्ष पूरा नहीं हो जाता बांसे की मौत इस क्लिप में एक नर्शेर एक कम जो दर्याई घोडे का शिकार करने का अवसर्ट करता है जो अपने सामभाने निवास स्थान से भटक रया था दर्याई घोडे के अकेले पन को पहचानते हुए शेर तेजी से उसी स्थिर करता है और उसी मार डालता ह जो शेर की व्यर्भार में निहित अवसरवादी प्रकृति को दर्शाता है इस क्लिप में मापोगु शरों का सामना फ्लांसों के जुन से होता है जो अपने भोजन के लिए एक बच्चे के बच्छरे को निशाना बनाते हैं सुबह सुबह शरों और भ्रैंसों पर नजर र जाते हैं लेकिन तभी जुन के बाकी सदस्च उसकी रक्षा के लिए दोड़ पड़ते हैं और शेरों के प्रयासों को निर्णायक हमले से विप्फल कर देते हैं जिससे शरों को जल्दबाजी में पीछे हटना पड़ता है ये मुझ भीड़े जंगल में शिकारियों और श जागर करती हैं नमबर चार जंगली कुत्ता इस क्लिप में दुर्भाग्यपूर ने सेच से बेखुद को जंगली कुत्तों के एक छुन द्वारा तेजी से पकड़ा हुआ पाता है उसे प्रतिक्रिया करने का मौका मिलने से पहले ही जारों तरफ से घेर लिया जाता है भा जब भगवर कोई आपको भोजन या प्रतिसपरधा की रूप में देखता है वास्तों में ये हैल्ग कठोर बास्तविक्ता है इस क्लिप में लगभग 25 जंगली कुत्तों का एक जुन्च एक मादा वाटर बग का कुष्लता पूर्वक शिकार करता है शुरुआत में एक जा सामने आते हैं जब एक और शिकार जुन्च से आगे निकलने में असमर्थ अपने अजनमी बच्चे के साथ एक तेज और क्रूर मौद का सामना करता है जिसे पकड़ने के कुछी मिन्टों के भीतर खालिया जाता है इस क्लिप में एक मादा कुड़ू जंगली कुत्तों के सथक पीछा का शिकार बन जाती है हालाकि यह इंग्रिश्य दुखध हो सकता है लेकिन कुड़ू की सदमे से प्रेवित स्थिती शिकार की तीवरता से एक दयालो राहत के रूप में कारे करती है वद्ध की ये विधी जिसमें जंगली कुत्ते 55 से 60 किलोमीटर प्रति घंट द्वारा एक युवा पालीड अबीस्ट को उसकी मासे अलग करके पानी के गड्धे में फसाने के बाद एक रूमान चकशिकार शुरू होता है क्रूर शिकारी ज़ल्दी से अपने शिकार को घेर लेते हैं जिससे युवा पालीड़ अबीस्ट के पास पचने की बहुत कम ये मुट्भीडें प्राकृतिक दुनिया की कठोर वास्तविकताओं की एक गंभीर छलक पेश करती हैं, जहां जीवित रहनागती, चपरता और निर्मम दक्षता पर निर्भर करता है, शिकारी और शिकार के अधर चक्र में जीवन और मृत्यू के बीच की रेखा अकसर धु अधरली हो जाती है, जो हमें जंगली जानवरों की कच्छी और निर्मम टक्रिदी की याद दिलाती है। आहिं रोगता है। एक चन चल बात्चीत के बाद मार्टिन पर मूसन मुन्टरजक पर एक शिकारी बिल्ले की तरह चाकरता है। पाता है जो पकड़े जाने से बचने के लिए बेताब होकर भावने के अलावा कुछ नहीं कर पाता है अपनी मा को देखते हुए मार्चन इलकु को गले से पकड़ लेता है और परिशान मा की किसी भी असक शेप के बिना उसी मार देता है जैसे ही मार्चन बेजान इलकु को दीवार पर चढ़ाता है। ये मा के लिए एक भया वेहन रिश्य बन जाता है। जहां वो शिकारी द्वारा अपरिहारे भ्हक्षन से पहले अपने बच्चे को खोती हुई देखती है। अगर बिल्ली पूरी तरह से विक्सित होती तो परिणाम अलग हो सकता था। लेकिन मातन के उपस्थेती एक महत्पून खत्रा प्यदा करती है। जिससे बिल्ली की जीत की संभावनाओं पर संदेह होता है। नमबर दो लकडबगे बचने की पहले से ही चुनोती पून चुनोती से और भी चटिल हो जाता है। इस फ्लिप में एक पूरी तरह से विक्सित दर्याई घोडे का साम्ना करने की बात आती है। तो अफ्रिका के सबसे साहसे शिकारी ही उस से भिरने की हिम्मत करते हैं। अपने दुर्जे नट सेंटीमीटर के दांतों और मोटी तायर जैसी तवचा के साथ। दर्याई घोडे महादवीब के सबसे दुर्जे और खतरनाक जीवों में से एक हैं। जब लकडबग्य अपने दुर्भा के पून शिकार को खा जाते हैं। तो उनमें से एक बीमार दर्याई खोडे को कुछ फुस फुस आता हुआ प्रती होता है। शायद ये उनकी सामोहिक भुकी याद दिलाता है। इस क्लिप में लकडबग्य भैस को गिराने के लिए चालाकी से काम लेते हैं। उसकी सबसे समवेदन शीलक शेतर नितंबों को निशाना बनाते हैं। जिससे दुर्जे शाकाहारी जानवर उनके हमले के लिए कमजोर हो जाता है। जब पुरा लकडबग्य जुनने आ जाता है, तो वैंसा ग्रिल के लिए उप्यूक्त शिकार बन जाता है। इस क्लिप में एक जीवित विल्टा बीस्ट को खाने की पीड़ा से विचलित हुए। बिना ये लकडबग्य अपने शिकार की अंतिम भृत्यू की परवाह किये बिना अपनी भूख मिटाने पर पूरा ध्यान केंड़ित करते हैं। उनके शक्ति शाली जबड़े जंगली जानवर का काम जल्दी से ये पटा देते हैं। जिसे उसकी पीड़ा का तुरंट अंठ हो जाता है। नमबर एक जगवार जगवार आमतर पर जोड़ी बना कर शिकार नहीं करते। लेकिन इन दोनों को एक साथ देखना संभावित जोड़ी का संकेत हो सकता है। इन जानवरों के आकार को देखते हुए उन्हें परियाप्त मात्रा में मान्स की आवश्रक्ता होती है। बड़े शिकार से भरपूर पारिस्थिती की तंत्र में पनवते हैं। हाला कि कोस्कारिका में जगवार अनिश्चित भविर्श का सामना करते हैं। जहां की आबादी मवेशी पालकों से खत्रे के कारण घट रही है। जो कभी-कभी उन्हें निशाना बनाते हैं। खासकर अगर उन्हें घोड़ों या मवेश्यों का शौक हो जाता है। इस ख्लिप में एक जगवार एकना कोंडा के साथ दलदल से निकरता है। बचाव के लिए साब के जगवार के सिर के चारों ओर कुंडली मारने के पाफ जूत। ये जगवार ही है जो नियंतरन बनाये रखता है। सरी स्रिप को अपने दांतों से मजबूती से पकड़ता है। और उसे उसके भागे की ओर खिशता है। अन्य बड़ी बिल्यों के विपरीत जो अपने जबड़े को उनकी गर्दन के चारों ओर दबा कर शिकार का दम खोनते हैं। जगवार शक्ती शाली काटने का इस्तिमाल करते हैं। अपने शिकार पर कई काटने के निशान छोड़ते हैं। जैसा कि एक ब्रिक कैमन को खाने के लिए एकांट स्थान पर खीचे जाने से पता चलता है इस ख्लिप में जंगली सुवर से मुठ भेड़ोने पर जगवार अपना प्रभुत्व जताता है जिससे तनाव कोन गतिरोत पैदा होता है सुवर द्वाराउत्पन संभावित खत्रे के बाब जूद वह जगवार की श्रेश्ट शक्ति को पहचानता है और टकराओ से बचते हुए बुद्धे मानी से पीछे हड़ जाता है हलाकि रात के अंधिरे में हाथा पाई होती है लेकिन जंगली सुवर अपनी जान बचाते हुए भागने में सफल हो जाता है इस क्लिप में एक जगवार एक बित तपे को अपनी मान में घसीता हुआ दिखाई देता है यह स्पश्ट नहीं है कि जगवार ने शिकार किया या शब पर ठोकर खाई फिर भी जगवार अपने शिकार के अवशेशों का अनंद लेते हुए अपने भोजन का अनंद लेता है दोस्तों हमें बिस्वाश है कि एए वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सब्क्राइब और लाइक करे ताकि हमको मोटिविट मिले अगली वीडियो में एसी अच्छे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगी दोस्तों तब तक के लिए आप अच्छासी और सही सलामत से रहे ठ्यांक्यू